देखिए, आज हमने veg momos घर पर बनाकर तैयार किए हैं। बिल्कुल मार्केट जैसे momos बनकर तैयार हुए हैं। इस तरह से अगर आप veg momos घर पर बनाएंगे तो घर वाले मार्केट में जाकर खाना भूल जाएंगे। साथ में momos स्पेशल तीखी लाल चटनी भी बनाई है। टू इन वन वीडियो है, एक ही वीडियो में आपको momos और चटनी दोनों की रेसिपी मिलेगी। हेलो दोस्तों, मैं Lata patel स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल cook with Lata patel में। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए बनाते हैं veg momos. देखिए, momos बनाने के लिए हमने कुछ तैयारियां करके रखी हैं, कुछ सब्जियां कट करके रखी हैं। पत्ता गोभी को हमने घिस कर ले लिया है और ये हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक बारीक से कट कर लिया है। गाजर को हमने घिस कर ले लिया है। साथ ही हमने शिमला मिर्च को भी बारीक बारीक सा कट कर लिया है। तो हमने स्टफिंग के लिए इतनी सब्जियां कट करके रखी हैं। एक बड़ा सा बर्तन ले लेते हैं और सारी ही सब्जियां इसमें डाल लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और अच्छी तरह से मिला लेते हैं और इसे पंद्रह मिनट के लिए हमें छोड़ देना है इसी तरह से मिलाकर, ताकि सब्जियां अपना पानी रिलीज़ कर दें, अपना पानी छोड़ दें। हम स्टफिंग बना रहे हैं। स्टफिंग में अगर हम सब्जियों को इसी तरह से डाल लेंगे तो सब्जियां पानी छोड़ेगी और फिर स्टफिंग गीली बनेगी, जिससे momos का शेप अच्छा नहीं आएगा। इसलिए पहले हमें इसे इसी तरह से मिलाकर रख लेना है। तो लीजिए, लगभग चौदह से पंद्रह मिनट हो चुके हैं सब्जियों को हमें नमक मिलाकर छोड़े हुए। अब हम इस तरह से करके इसका सारा पानी निचोड़ लेते हैं। अच्छी तरह से निचोड़ेंगे ताकि सारा पानी निकल जाए और सब्जियां एकदम खिली खिली हो जाएं। तो देखिए, सारी ही सब्जी को हमने अच्छी तरह से निचोड़ लिया, सारा पानी इसका निकल गया है। तो चलिए अब हम इसकी स्टफिंग बनाकर तैयार करते हैं। गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल और तेल के गर्म होते ही हम इसमें डालेंगे ये हमने हरी मिर्च और लहसुन को बारीक बारीक सा कट करके ले लिया है, इसे डाल लेते हैं। एक मिनट के लिए लगभग पका लेना है इसे। और देखिए, लहसुन हरी मिर्च पक गए हैं थोड़ा। तो अब हम इसमें ये सारी सब्जियां डाल लेंगे और सब्जियों को हमें लगभग दो मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर पकाना है। सब्जियों को हमें पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं करना है, पूरी तरह से कुक नहीं करना है, बस दो मिनट के लिए इन्हें थोड़ा पकाएंगे। सब्जियों में क्रंच रहना चाहिए। तो देखिए, लगभग दो मिनट हो चुके हैं सब्जियों को पकाते हुए। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इन्हें थोड़ा ठंडा होने देते हैं। अभी हम इसमें नमक या बाकी की चीज़ें नहीं मिलाएंगे। जब ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी तब हम इसमें बाकी की चीज़ें मिलाएंगे।
तो लीजिए, लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं। गैस का फ्लेम ऑफ करके हमने सब्जियों को इसी तरह से छोड़ दिया था। सब्जियां थोड़ी ठंडी हो चुकी हैं, तो अब हम इसमें बाकी की चीज़ें मिला लेते हैं। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाला हमने। हम इसमें सॉसेस भी मिलाएंगे और सॉसेस में भी नमक होता है, तो नमक इसमें कम ही डालना है। अब इसमें बाकी की सॉस डाल लेते हैं। सबसे पहले डालेंगे दो चम्मच सोया सॉस, डार्क या लाइट कोई भी ले सकते हैं। एक चम्मच डाल रहे हैं रेड चिली सॉस, साथ ही डालेंगे एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस। अब हम इसमें डाल रहे हैं कटी हुई हरी प्याज। सारी चीज़ों को मिला लेना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। याद रहे गैस का फ्लेम ऑफ रखना है इस स्टेज पर, मतलब कि गैस का फ्लेम ऑफ करके ही सारी चीज़ों को मिलाना है, नहीं तो सब्जियां फिर से पानी छोड़ देगी क्योंकि हमने इसमें नमक डाला है। देखिए मिलाकर तैयार कर लिया। ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब कवरिंग के लिए आटा लगाकर तैयार करते हैं। ये हमने मैदा ले लिया है, इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल, थोड़ा सा नमक और अब पानी डालकर इसे गूँथ लेना है। एकदम सख्त आटा लगाकर तैयार करेंगे। momos के लिए आटा सख्त लगाया जाता है ताकि अच्छी तरह से शेप आए। अगर आप नरम आटा लगाकर तैयार करेंगे तो शेप अच्छी तरह से बनेगा नहीं। तो लीजिए आटा हमने गूँथ कर तैयार कर लिया। ढककर इसे रख देते हैं दस मिनट के लिए और जब तक आटा रेस्ट कर रहा है हम momos की चटनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। momos वाली स्पेशल तीखी लाल चटनी बनाने के लिए यहाँ हमने देखिए लाल मिर्च को आधा घंटा पहले गर्म पानी में डालकर भिगोने रख दिया था। ये अच्छी तरह से भीग गई है। अब हम इसकी चटनी बना सकते हैं। तो लीजिए एक पैन चढ़ा दिया हमने गैस पर। इस पर एक चम्मच तेल डालेंगे और अब हम इसमें डालेंगे ये हमने कटे हुए टमाटर लिए हैं। चार मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली कट करके ले लिया है। साथ में डालेंगे हमने लहसुन की कलियों को छील कर ले लिया है, इन्हें डाल लेते हैं। और ये जो हमने मिर्च को भिगो कर रखा है इसे भी डाल लेते हैं। साथ में पानी भी डाल लेना है जिसमें हमने मिर्च को भिगो कर रखा था, मिला लेते हैं। और अब इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक कि टमाटर अच्छी तरह से गल न जाए। तो लीजिए टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं। तो अब इसे ठंडा होने देते हैं। जब ये थोड़े ठंडे हो जाएंगे तब हम इसकी चटनी पीसकर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए सारी चीज़ें अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है। इन्हें एक ग्राइंडिंग जार में डाल लेते हैं और इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के नमक। चटनी है, नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ता है। साथ में डालेंगे एक ही चम्मच वाइट विनेगर। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से पीस लेते हैं। देखिए हमने पीस कर तैयार कर लिया। अब इसे अगर आपको छान कर लेना है तो आप इसे छान सकते हैं, या फिर आपको दरदरी चटनी चाहिए तो आप इसे नहीं छानिए। हम इसे छान लेते हैं। देखिए हमने सारी चटनी को छान लिया, इसके जो मोटे पार्ट है उन्हें हटा दिया और ये हमारी स्मूथ सी चटनी बनकर तैयार है, momos स्पेशल तीखी लाल चटनी। तो अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं।
और अब यहाँ देखिए, आटा भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। इसे एक बार फिर से मसल लेते हैं ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। एकदम सख्त आटा लगाकर तैयार करिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। अब इस आटे से हम लोइयाँ तोड़ लेंगे पूड़ियाँ जैसी बेलने के लिए। देखिए इस तरह से छोटी छोटी सी लोइयाँ बनाना है, पेड़े जैसा बना लेंगे। तो लीजिए, इतनी लोइयाँ हमने बनाकर तैयार कर ली है। चलिए अब इसे बेल लेते हैं। मैदा लगाएंगे लोइयों पर, चकले पर इसे बेल लेना है। एकदम पतला पतला सा बेलेंगे। तो लीजिए इस तरह से गोल गोल सा करके हमें बेलना है। जैसी हम पूरियाँ बेलते हैं या रोटियाँ बेलते हैं, बस उसी तरह से। अगर चिपकने लगे तो थोड़ा मैदा लगा लीजिए, बहुत ज़्यादा मैदा नहीं लगाना है। तो देखिए ये हमारी momos सीट बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसी तरह से सारी लोइयों से हम पूरियाँ बेलकर तैयार कर लेते हैं momos बनाने के लिए। तो लीजिए हमने इतनी momos सीट बनाकर तैयार कर लिया। चलिए अब बनाते हैं momos. देखिए यहाँ हमने एक momos सीट ले ली। इस पर हम एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग डालेंगे और अब इसे किस तरह से शेप देना है, देखिए ऐसे करके इसे फोल्ड करते जाना है, मतलब कि इसमें प्लेट्स लगाती जानी है। बहुत ही आसान सा शेप है, क्लासिक शेप बता रहे हैं हम आपको, ये हर कोई बना लेता है, थोड़ा सा ध्यान रखें तो बस इस तरह से प्लेट्स लगाते जाएंगे सारी ही सीट पर। और अब इसे बीच से करके हमें इस तरह से राउंड राउंड घुमा देना है, इस तरह से गोल गोल सा घुमाएंगे। देखिए बन गया ना, ये बहुत आसान है। ये पहला शेप बताया हमने आपको। चलिए अब हम आपको दूसरा शेप बताते हैं। अगेन हम इसमें स्टफिंग डालेंगे और इसमें अब आधे में हमें प्लेट्स लगानी है, पूरी में नहीं लगाएंगे। इस तरह से पहले करके आधे में प्लेट्स लगा लेते हैं और अब इसे इस तरह से पैक कर देना है, मतलब कि दोनों साइड को लेके अच्छी तरह से चिपका देना है। तो ये हमारी दूसरी शेप भी बनकर तैयार हो गई। तो चलिए अब हम आपको एक और शेप बनाकर बताते हैं। सीट लेंगे, स्टफिंग डालेंगे और इसे इस तरह से पैक करेंगे जैसे कि हम गुजिया बनाते हैं ना होली दिवाली पर, उसी तरह से गुजिया बनाना है। पहले किनारों को अच्छी तरह से दबाकर इसे पैक कर देना है और अब इस पर दोनों किनारों पर पानी लगाएंगे और फिर से इसे इस तरह से किनारों को जोड़ देना है। तो लीजिए ये हमारा तीसरा शेप भी बनकर तैयार हो गया। आपको जो भी इजी लगे, जो भी आपको शेप पसंद आए या आपको बनाने में आसानी हो, आप उस शेप में momos बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो हम इस तरह से momos बनाकर पहले तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए इतने momos हमने बनाकर तैयार कर लिए। एक हमने जाली वाली थाली ले ली है, इस पर हमने तेल लगा दिया है। momos इस पर रख लेंगे, थोड़ा गैप में रखेंगे ताकि ये चिपके नहीं। और यहाँ देखिए कढ़ाई में हमने पानी गर्म होने रख दिया था, अच्छी भाप निकल रही है। इस थाली को रख देना है, ऊपर से ढक देते हैं और अब इसे स्टीम होने देंगे। 10 से 15 मिनट में momos स्टीम हो जाएंगे। बिना स्टीमर के बना रहे हैं।
तो लीजिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं, momos अच्छी तरह से स्टीम हो चुके हैं, निकाल लेते हैं। देखिए कितने अच्छे momos ये बनकर तैयार हुए हैं। बाकी के भी इसी तरह से डालकर हमें स्टीम कर लेना है। तो लीजिए हमारे गर्मा गर्म momos बनकर तैयार हैं। आप इन्हें सर्व करिए momos स्पेशल तीखी लाल चटनी के साथ। यकीन मानिए इस तरह से अगर घर में momos बनाएंगे तो घर वाले बाहर जाकर खाना भूल जाएंगे। तो ट्राई ज़रूर करिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं नए रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।